हेलो प्रेंट्स मेरा नाम है शर्वरी और मेरे चानल में आपका सौगत है आज हम बनाएंगे एक पॉप्लर स्ट्रीप को जिसका नाम है सेव पॉप तो हम शुरू करते हैं इसके लिए हमें चाहिए यह सेव तमाटर यह प्यास ककडी या खीरा यह लाल मिच का पाउडर यह केचप या सौस दोनों में से कोई भी ले सकते हो यह चीज यहां पर मैंने बटर रग दिया है और यह है वेज मैयनीज मैने लिए है और यहां पर मैंने दो बर्गर बन लिये तो सबसे पहले हम यह बंस को काट देते हैं इसको ऐसे काट देना है अब मैं यहाँ पे तवा गरम करने के लिए रख देती हूँ पहले यह जल्दी फटाफट बन जाता है इसलिए मैंने तवा गरम करने के लिए रख दिया है तो पहले मैं इसको यह एक साइड में बटर लगाऊंगी तोड़ा सा बटर लगाना है क्योंकि हमने उपर भी बटर लगा देना है एक साइड में हम लगाएंगे यह मैयनीज मैयनीज तोड़ा जादा लगाएंगे अब इस पर हम डालेंगे प्यास मैं आप तोड़ा प्यास ये कक्री बिसकर इस पर हम डालेंगे यह सॉस यह जो सेव हमने ली थी वो तोड़ी जादा डालनी है मिर्च पाउडर डालेंगे अब हम इस पर डालेंगे यह चीज अब हम इस पर डालेंगे यह चीज अब हम इसको डग देना है इसके उपर लगाएंगे थोड़ा सा बटर मैं तवे पर थोड़ा सा बटर डाल लेती हूँ अब इस पर डालेंगे हम इस बंस इसको बस दो या तीन मिनट दोनों साइड से हमें सेकना है दो मिनट हो चुके हैं तो हम अब इस बंस को पलट देंगे अब दोनों साइड से दूसरे साइड से भी हम दो मिनट तक इसे फ्राइ करेंगे और हमारा सेवपाव तयार दूसरे साइड से भी मैंने दो मिनट के लिए इसे फ्राइ किया है तो हमारा सेवपाव तयार है, मैं गैस बंद कर देती हूं और हम इसे सवभणे टूसरे गैस बंद कर दिया है मैं इसे प्लेट में निकाल देती हूं बहुत ही सिम्पल डिश है जडपट बन जाती है और उतनी ही प्रेस्की है तो सेव पाव है तो उपर से में फूरी सेव डाल देती हूं इसके तो ये बन गया हमारा पॉपिलर स्टीपूर सेव पाव आप इसे जरूर बनाईए अगर आपको ये पसंद आए तो आपके से लाइक कीजिए शेट कीजिए और पिने कमें सुझे जरूर वीजी थैंक्यू